नमस्कार तो आज हम बात करेंगे उस प्लेयर के बारे में जिससे आजकल सभी लोग इतनी होप लगा रहे हैं कि ये जो है sunilchhetri का रिप्लेसमेंट भी हो सकते हैं, ऐसा भी कुछ लोग कह रहे हैं। तो आज हम बात करने वाले Lallianzuala Chhangte के बारे में, जो कि आज की डेट में one of the leading top scorer चल रहे हैं indian सुपर लीग में। तो आज हम इस वीडियो में जानते हैं कि कैसे Lallianzuala Chhangte इतने अच्छे goalscorer बन गए। तो देखिए, Lallianzuala Chhangte ने अपनी गाँव की टीम से खेलना चालू किया था और उसके बाद फिर वो डिस्ट्रिक्ट टीम में खेले थे और उनको football की प्रॉपर ट्रेनिंग मिलना 2009 से चालू हुई थी, जब वो कैच देम यंग प्रोग्राम में सिलेक्ट हुए थे। और Lallianzuala Chhangte के साथ बहुत अच्छी चीज ये हुई कि बहुत यंग एज में उनको एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिल गया। मतलब कि 2012 में जब वो केवल 15 साल के थे तो उनको मिजोरम प्रीमियर लीग के क्लब ने साइन कर लिया था। और देखिए, Lallianzuala Chhangte बचपन में बहुत वीक थे और बहुत स्मॉल भी थे, तो फिजिकलिटी को लेकर उनको काफी दिक्कतें हुई है, लेकिन बचपन से ही उन्होंने सबसे ज्यादा फोकस करा अपनी स्पीड पर और ड्रिबलिंग पर। और देखिए, सबसे बड़ा ब्रेक उनको मिलता है 2014 में डीएसके लिवरपूल एकेडमी में, जब वो 17 साल के थे, तो वहां पर उनको अंडर 19 ileague टीम में सिलेक्ट किया गया था। अब उस सीजन में उन्होंने 16 गोल स्कोर किए थे और उनके इसी परफॉर्मेंस के कारण उनको इंडिया अंडर 19 टीम भी मिल गई थी और उन्होंने अंडर 19 के लिए भी 4 मैच में 2 गोल स्कोर किए। तो गोल स्कोरिंग क्वालिटी, फिनिशिंग और confidence in front of goal, ये Lallianzuala Chhangte में बचपन से ही आप कह सकते हैं। फिर 2015 की जो अंडर 18 ileague होती है उसमें Lallianzuala Chhangte 11 goalscore करते हैं और 2015 में ही 18 इयर्स की एज में उनको indian नेशनल टीम से भी डेब्यू मिल जाता है। तो सैफ कप वो खेलते हैं और उसमें 3 मैच में 2 गोल मारते हैं और उसमें आपको पता होगा नेपाल के अगेंस्ट जो उन्होंने 2 गोल मारे थे वो कोई नहीं भूल सकता। अब देखिए, फिर उन्होंने जब यूथ लेवल पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया तो डीएसके की जो सीनियर टीम थी उन्होंने उनके साथ प्रोफेशनल कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया, लेकिन छांगटे को उन्होंने northeastunitedFC में लोन पे भेज दिया था, लेकिन वहां पर उनको गेम टाइम मिला ही नहीं, एक गेम खेला उन्होंने और डीएसके में फिर उन्होंने 17 मैच खेले और केवल एक गोल मारा था। तो उस टाइम पे आप बोल सकते हैं कि छांगटे के लिए जो सीनियर लेवल था वो थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ रहा था, वो अडॉप्ट नहीं कर पाया था उस टाइम पे। फिर 2017 में उनको मिलता है बहुत ही बड़ा ब्रेक, दिल्ली डायनामोज उनको isl के लिए साइन करता है और 2017 के isl सीजन में 18 मैच खेलते हैं और 3 गोल मारते हैं वो। तो दिल्ली डायनामोज में क्या हुआ कि जो कोच थे वो छांगटे को प्रॉपर गेम टाइम देने लग गए और उसके बाद 2018 का जो isl सीजन था उसमें भी उन्होंने 18 मैच खेले और इस बार उन्होंने 5 गोल मारे। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा देख सकते हैं कि जब उनको मैच टाइम कंटिन्यू मिला तो गोल स्कोरिंग जो थोड़ी सी इंक्रीज हुई। पहले सीजन में 3 गोल थे, दूसरे सीजन में 5 गोल हो गए। तो दिल्ली डायनामोज में जब छांगटे खेल रहे थे तो आप बोल सकते हैं कि वो उनका बहुत ही अच्छा डेवलपिंग पीरियड था, वहां पर उनको प्रॉपर गेम टाइम मिला तो जो उनका कॉन्फिडेंस था वो थोड़ा सा इंप्रूव हुआ वहां पर। फिर 2019 में आते हुए chennayinfc में और वहां पर एक वो प्रॉपर की प्लेयर के रूप में थे। तो 2019 के isl में उन्होंने 21 मैच खेले और 7 गोल स्कोर किए थे और 2020 में कहीं ना कहीं उनका थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन हुआ था और 20 मैच में उन्होंने 4 गोल स्कोर किए थे। फिर 2021 में आधा सीजन उन्होंने चेन्नई में खेला था जिसमें 12 मैच में एक ही गोल मार पाए थे वो, और फिर वो लोन पर मुंबई सिटी आ गए थे तो वहां पर 7 मैच उन्होंने खेले थे और वहां पर गोल स्कोर नहीं कर पाए थे। और afc चैंपियंस लीग में भी गए थे, वहां पर भी 6 मैच खेले थे, वहां पर भी कोई गोल नहीं। लेकिन मेन सोचने वाली बात यह है कि 2021 तक का जो उनका सीजन था वो उतने बहुत खास नहीं गए, लेकिन में अचानक से ऐसा क्या हुआ कि इतने ज्यादा एकदम इंप्रूव हो गए और उनकी गोल स्कोरिंग एबिलिटी इतनी ज्यादा बढ़ गई। तो वही जो उनका ट्रांसफॉर्मेशन का राज है वो अब मैं आपको बताने वाला हूं। तो देखिए 2022 में जैसे कि मुंबई सिटी में आ चुके थे और afc चैंपियंस लीग खेलने के बाद और डूरंड कप के पहले उन्होंने जेजे लालपेखुआ के साथ ट्रेनिंग करी। फिर जो उनका मुंबई सिटी के साथ प्री सीजन हुआ, एक दिन में दो दो सेशन की ट्रेनिंग करी गई है। उसके बाद डैस बकिंघम का जो रोल है उनके डेवलपमेंट में बहुत की रोल है। मतलब डैस बकिंघम ने उनके साथ वीडियो एनालिसिस कर करके बहुत ज्यादा काम किया है। मतलब कि बॉक्स में कैसे जाना है, वहां पर स्कोरिंग अपॉर्चुनिटी कैसे क्रिएट करना है और करेक्ट शूटिंग कैसे करना है। और टीम ट्रेनिंग के बाद उनकी सेपरेट फिनिशिंग ट्रेनिंग भी हुई है। फिर उसके बाद डैस बकिंघम ने उनको बहुत ज्यादा फ्रीडम दिया एज अ प्लेयर। जैसे डैस बकिंघम ने उनको क्या सजेशन दी है कि पेनाल्टी एरिया के पास ज्यादा ऑप्शंस मत देखो, केवल एक टारगेट बनाओ और जैसा तुमको लगता है वैसा करो। तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि डैस बकिंघम ने एक बहुत अच्छा रोल निभाया उनके डिसीजन मेकिंग को इंप्रूव करने में। इसलिए जो Lallianzuala Chhangte आजकल गोल के सामने इतने बेटर डिसीजन बनाते हैं और अक्सर उनके साइड से हमको गोल देखने को मिल रहा है या फिर असिस्ट देखने को मिल रहा है। तो इस सीजन आपने जैसे कि देखा डूरंड कप में सात मैच में सात गोल उन्होंने मारे और अभी करंट isl के सीजन में 16 मैच में 9 गोल मार चुके हैं और 5 असिस्ट भी दे चुके हैं। और देखिए Lallianzuala Chhangte की जो इंप्रूवमेंट है उसके पीछे कुछ और चीजें भी है। सबसे पहले देखिए उन्होंने स्पीड पर बहुत काम किया है, उनका रिएक्शन टाइम जो है विद बॉल या विदाउट बॉल बहुत ही माइंड ब्लोइंग आप बोल सकते हैं। और उसके बाद जो उनकी फिनिशिंग के ऊपर काम किया गया है उसके बाद तो मतलब वो आउट ऑफ द वर्ल्ड ही हो गए। फिर उनको पहले से पता था कि वो स्मॉल है और थोड़ा सा फिजिकलिटी में लैक करते हैं, तो उन्होंने जिम में बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट करे और अपना ना स्ट्रेंथ के ऊपर बहुत वर्क किया जो आप देख सकते हैं। और उसके बाद उन्होंने अपने न्यूट्रिशन पे भी बहुत अच्छा काम किया। तो ये तीनों चीजें जब है ना इन्वॉल्व हो जाती है एक प्लेयर की लाइफ में तो कमाल हो जाता है। तो आप बोल सकते हैं कि छांगटे जो आज इतना पीक पर आया है उसके पीछे उनकी हार्ड वर्किंग, उनकी कंसिस्टेंसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभा रही है। और उसके ऊपर जो उनके ऊपर काम किया है, उनकी फिनिशिंग पे वीडियो एनालिसिस करके उनको जो गाइडेंस दिया गया एक्स्ट्रा, इन सब चीजों ने उनके गेम को इंप्रूव करने में काफी हेल्प करी है। और देखिए अगर उनके मार्केट वैल्यू में भी ग्रोथ देखी जाए तो 2017 में 40 लाख की मार्केट वैल्यू थी, 2023 में 2.6 करोड़ हो चुकी है। तो ग्रोथ तो उनकी हर जगह हो रही है। और india टीम में अब हम उनका परफॉर्मेंस देखना चाहते हैं क्योंकि अब उनकी जगह तो एकदम पक्की हो ही गई है, मतलब कोई डाउट ही नहीं है। मतलब इतना क्वालिटी जब वो दे रहे हैं, इतनी स्कोरिंग कर रहे हैं, तो कोई चांस ही नहीं बनता, मतलब उनकी पोजीशन पे तो कोई डाउट ही नहीं कि वही खेलेंगे। तो यही था आज के इस वीडियो में Lallianzuala Chhangte का एवोल्यूशन की कैसे आज वो इतना खतरनाक लीडिंग goalscorer बन गए हैं। और अभी काफी लोग जो है छांगटे से है ना हाई एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं कि india टीम के लिए भी वो बहुत कुछ करने वाले हैं। तो मैं यही कहूंगा कि अब देखते हैं india टीम में क्या कर पाते हैं। बाकी हमारी होप तो यही रहेगी कि अगर वो जो isl में कर पा रहे हो उसका 50% भी india टीम के लिए कर दिए तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी। तो आप बताइए जो छांगटे की वॉल्यूशन है उसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे, जिस तरह से उन्होंने अपनी गोल स्कोरिंग एबिलिटी को इंप्रूव किया इसके ऊपर आप क्या कहना चाहते हैं, और जो भी आप छांगटे के बारे में कमेंट करना चाहें जरूर लिख के बताइएगा। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।